तुलसी दास्किर्त विने पत्रिका का आज हम अध्यान करेंगे तुलसी दास्की विने पत्रिका का 51 पद है जानकी नात रगुनात रागादितम तरुणी तारणयतु तनु तेज धार्म सचिदानंद अनंद कंदाकरम विश्व विश्राम रामा भिराम नील वारिधर सुभग सुभकांति कटि पीत कोसे वर वसन धारी रतन हाट टक जटित मकुट मंडित मोली भानु सत सद्रिस उद्यत कारी रावन कुंडल भालतिलक भुरुरुचिर अतिर अरुण अभुज लोचन विशाल वक्र अवल्लोक तरलोक सुका पहम माररिपु हिर्दे मानस मराल नासिका चारू सुकपोल दुजि वृजदुती अधर बिम्बो पमा मदुरहरास कंठ दर चिम्बुक वर्वचन गंभीर तर सत्ति संकल्प सुरुतरास नासम सुमन सुवचित्र नवतुल सीका दलु युतम म्रदुलवन माल उरुभाजर मान। ब्रह्मत आमो दवस मन्त मधुकर निरक मधुकर मधुतर मुखर कुरुवन्ति गान। सुभक सुरिवत्स केयूर कंटर हार कंकड हार किंकणी रट निर्कटी तटर सालं। बाम दिसी जनक जासीन सिहासनम कनक म्रदु वलिवत तरु तमाल। आजानो भुजदंड कोदंड मंडित वाम बाहु दक्षण पाणी बाण मेकम अखिल्य मुनी निकर सुर सिद्ध गंधर्ववर नमत नर नाग अवनिप अनेकम। अनग अविच्छन सर्वग्य सर्वेश खलू सर्वतो भद्र दाताम सक्माग कम परण तजद्न खेद विच्छेद। बिध्या निपुण नोमी सिरी राम सोमित्र साखं युगल पद्र पद्य सुखप पद्य पद्या लयं। चिन्न कुली साधी सोवती भारी हनुमंतम हृदे बिमलकरत परम परमिंदर सदा दास तुलसी सर्ण सोकहारी। तुलसी दास किर्थ विने पत्रिका में इस पद्धिका अर्थ प्रस्तुत पंक्तियां तुलसी दास की विने पत्रिका से उद्गर्थ हैं। तूलसी दास ने विने पत्रिका में एक पत्र राम चंद्रजी को लिखा है जिसके बारे में इसमें बखान है और इसमें पहले पंक्तियों का अर्थ है जानकी नात रगुनात रागादृतम तरुण तरुणए तेज धाम सचिदाननद आनंद कंदा करम विस्वभिसराम रामा विराम में अर्थ है इसका हे देव आप सीता पति हे देव आप सीता पती रघुबंस के स्वामी मोह और रातरादी रूपी अंधकार के सूरी तरुन और सरीर तथा तेजो मैं है इस प्रकासे रघुबंस का तेजो मैं रूप है इसमें यह वखान है कि जानकी नंद के पती यानि जानकी के पती कौन वे स्री रामचंदर जी तो यहां स्री रामचंदर जी का रूप और उसके वखान का वरणन है कि उनका रूप इस प्रकार है जिस प्रकार से अंधकार को नस्ट करने के लिए सूरी की तेज होता है इस प्रकार से उनका से शरीर है आप सत्चित आनंद सरूप हैं, हे स्री राम चंदर जी, आप सत्च और चित और आनंद सरूप सरोथ के अधार हैं, यानि राम चंदर जी सचित आनंद सत्च और आनंद के सरूप हैं, संपूर्ण विस्वम के लिए विसराम सरूप आनंद मैं स्री राम हैं, यहां स्री राम क वखान है तुलसी दास ने अपने विने पत्रिका में अपने पत्र में यह सब बाते लिख करके राम चंदर जी का वखान किया है अब होज लोचन विशाल दूसरी पंक्तियों का अर्थ है कि प्रस्तुत पंक्तियां भी विने पत्रिका के हे से लिया गया है जिसमें तुलसी दास जी ने कहा है राम चंदर जी की राधना करते हुए कि हे देव आपके सरीर की करांती नवीन शामल मेग की भाती है आप कटी पर पीत रेश्मी वस्तर पितांबार धारन करने वाले हैं यानि कमर में पीला रंका वस्तर धारन करने वाले हैं श्री राम चंदर जी आप है और आपका सीस जो है वहार रत्ने-जडित-षणिम मुकुट से सुसो भी था है राम चंदर जी के सीस पे है रत्नों से मुकुट जडित-वुकुत सुस भी था और रेशनी वस्त्रES आपकी कमर में धारन किये हुए आप पीला वस्त्रथाष धार सेकड़ सूरी से सुसोभित क्या है आपका प्रकासित आलोकित आपका रूप है अब तीसरी पंक्तिया है कि स्रोन कुंडल भालतिलक भूर उची कर आती मैं इसकी पंक्तियों का अर्थ हो गया है इसमें हम बताएंगे जानकी नाथ रखुनाथ अलंकार बताएंगे तो इसमें अलंकार है तम तरोनी तारोन तैन तेज धाम बिस्व विष्राम रखुनाथ और रामा भिराम मैं अनुप्रास अलंकार है इसी प्रकार से नीचे की पंक्तियों में है सुभग सुभ क्रांति कटी पीत मैं सुभ क्रांति यहाँ पर अनप्रास लंकार है और उपमा लंकार का भी इसमें वर्णन किया गया है रत्न हाटक जडित मुकुट मंडित मौली इसमें भी उपमा लंकार और रूपक लंकार को दर्शा गया है स्रवन कुंडल भार इसमें भी भाल भुरूरचर अति अरुण अभोज लोचन मानस मनाल मार इसमें भी लंकार और प्रास लंकार है वक्र अवलोक तरलोक सोखा पहमार रिपुरजे मानस मराल नासिका चारु सुको पोल दिज ब्रजिदुति अधर भिलो भिम्बोपमा इसमें भी आर्था है इसका कि हे देव आपकी नासिका बहुत सुन्दर है और कपोर प्रदेश, कोमल, बदानतो की चमक भी आपकी हीरे की तरह है अधर भिम्बोपमा और आपका जो मुस्क्राहत है आपकी अधर होट जो हैं वह भी बहुत सुन्दर, कोमल, मधूर रास है और आपकी कंठ आपकी जुधनी है आपकी कंठ से निकलने वाली जो मधुर वाणी है चिंबुरुवर वर्जन बहुत ही मधुर है ठोड़ी आपकी रमणिक है यह भी बहुत सुन्दर है और वाणी सत्य संकल्प सील और देवताओं के भाय को दूर करने वाला इस परकार के स्री रामचंदर जी आपकी माणी है सुमन सुविचित्र नव तुलसी का दल युक्त मुर्दुल बन माल डर बाम्र भराज्यमान भ्रमत अमो दवस मत मधुकर निरग मधु मधुरत मुखर कुरूवंति गान तो इन पंक्तियों का अथ है हे देव नव तुलसी दल तातों दलों के संयुक्त तथा मनुहारी पुस्पों से संकुलित सुंदर वनमाला हिरदे पर सुसोबित है पुस्पों से सुसोबिद नव दल कमल आपके तुरसी दल कमल आपके वनमाल आपकी गले में फूलों की माला क्या है? आपका सुसोबिद और वनमाला हिरदे में धारन केवे यह इतनी सोभा दे रही है कि उन्मत होकर मधुकर यानि भौरे आपके फूलों पे क्या है मड़रा रहे हैं और उसकी धोनिया जो गुंजरीत रही हैं यह भी बहुत ही सोभा दे रही हैं इसमें भी वर्वचन सत्य संकल्प सुरुद्रास मैं सुमन सुबचित्रे मैं भी अनपासलंकार है मधुकर निरकर मधुतर मैं भी अनपासलंकार हैं और साथ ही इसमें उपमालंकार भी है और रूपक लंकार से भी इसमें वर्णन किया गया है के यूर कंकर किंकनी कटी इसमें भी अनपासलंकार है भासा संस्कित निष्ट है और सोंदेर ये इसमें गुण माधुरी गुण है इसमें